सभी यूट्यूब देखने वालों से मेरा प्यार भरा नमस्कार। सत्य ही है सच की जीत चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज आपको अम्लपित्त ऐसिडिटी का बहुत ही सरल घरेलू नुस्खा बताएंगे। नुस्खा बहुत ही सरल है और बहुत ही लाभकारी है। शुरू करते हैं नुस्खे के बारे में। भोजन करने के बाद दोनों समय एक एक लौंग सुबह शाम चूसने से अम्लपित्त ठीक हो जाता है। अम्लपित्त से होने वाले सभी रोगों में लाभ होता है। लौंग पाचन क्रिया के ऊपर सीधा हितकारी प्रभाव डालता है। इससे भूख बढ़ती है, आमाशय की रस क्रिया को बल मिलता है, खाने की रुचि पैदा होती है और मन में प्रसन्नता होती है। लौंग कृमिनाशक और मूत्रल भी है। अम्लपित्त के रोगी को धीरे धीरे चाय छोड़ देना बहुत ही ज़्यादा लाभदायक होता है। लौंग बलगम हटाती है, श्वास की शिकायत मिटती है, रक्त के श्वेत कणों की वृद्धि में सहायक है, कफ पित्त वात नाशक है। अम्लपित्त में खाने वाली चीज़ें हैं गाय का दूध, अनार का रस, मौसमी, अंगूर, सौंफ, मुनक्का, आंवला, अंजीर, पुराना चावल, खीर, सभी रसयुक्त पदार्थ, पेठा आदि ये आप खा सकते हैं। इसमें नहीं खाने वाली चीज़ें हैं उष्ण, अम्ल और कटु रसयुक्त पदार्थ, मांस, मदिरा, तेल, उड़द की दाल व सभी पित्त प्रकोप करने वाली चीज़ों को नहीं खाना चाहिए। रोज़ाना दोनों समय खाना खाने के बाद छोटी सी गुड़ की डली 10 ग्राम मुंह में रखकर धीरे धीरे चूसें। इससे मुंह में खट्टा पानी आना बंद होता है। अम्लपित्त नाश के अलावा इससे पेट में वायु नहीं बनती है। पेट में गैस बनने की दशा में इससे बहुत ही ज़्यादा लाभ होता है। खाना खाने के बाद गुड़ चूसना शरीर का कचरा बाहर निकालने में सहायक है। मुंह के छालों में भी इससे आराम होता है। यह प्रयोग हृदय की दुर्बलता और शरीर की शिथिलता में भी लाभकारी है। एक साल पुराना गुड़ अधिक उपयोगी रहता है।
काली छोटी हरड़ का चूर्ण दो ग्राम आधा चम्मच बराबर वजन गुड़ में मिलाकर खाएं और ऊपर से पानी पिएं। प्रतिदिन साय खाना खाने के आधा घंटे बाद केवल तीन दिन के प्रयोग से अम्लपित्त नष्ट हो जाता है। आपको बहुत ही सरल नुस्खे बताए हैं जो आपकी ऐसिडिटी और अम्लपित्त को पूरी तरह से ठीक कर देंगे। इनके कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। आप चाहें तो ये अपनी आवश्यकता के अनुसार ज़्यादा दिन तक भी इनके प्रयोग कर सकते हैं। खाना आपको जो हल्का होता है, पचने में सरल रहता है, वही खाना खाना है। ज़्यादा मसालेदार, तीखे, नमकीन पदार्थों के सेवन से बचें। उम्मीद करता हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। इसी के साथ आपका ज़्यादा वक्त न लेते हुए आपने मेरा वीडियो देखने के लिए अपना कीमती समय दिया, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।